दोस्तो अगर हम आपसे पूछें कि Bollywood के पुराने दौर के अभी नेत्रियोń और आज के दौर के actresses में कौन best है तो आप यँकेनन पुराने दौर के actresses को ही चुनेंगे क्योंकि वो सब ही actresses इसकदर दंदार अभी ने प्रदर्शन किया करती थी कि ऐसा लगता ही नहीं था कि वो आक्टिन करती है बलकि वो सब हकीकत ही लगता था और ये काबिलियत आज के आक्टुसिस में कहा है इसलिए तो कहते है ओल्ड इस गोल्ड लेकिन दोस्तों आप पुराने दौर कि उन सभी आक्टुसिस के बारे में तो अच्छी से वाकिफी ह लेकिन क्या आप चांते हैं कि उन सभी आक्टुसिस के रियोल लाइफ हस्पेंट और बच्चों के बारे में जो इनकी तरह काफे सदा सक्सेस्पुल है और उनसे बेहत प्यार करते हैं क्यों लेकिन क्यों कि वो लाइम लाइट से को सो दूर रहते हैं इसलिए उनके बारे म नीतु सिंग अपने दौर के बोल्ड और ब्यूडिफुल अक्टुस रही है लेकिन बहीं बात करें इनके पती और बच्चों के बारे में तो आपको बता दे कि इन्हों ने एक्टर रुशी कपूर से साल 1986 को शादी की थी और जो कि एक लव मैर्ज थी आगे चलकर दोनों ह इस दुनिया में नहीं रही है उनका 30 अपरेल 2020 में ही निधन हो चुका है आपको बताते चले के रुशी कपूर ने अपने करियर में चांदनी बॉपी प्रेव रोग जैसे कई यादगार फिल्में दी है बात करें इनके दोनों ही बच्चों के बारे में तो इनकी बेटी का नाम रणबीर कपूर है एक अक्टर और अब तक उन्होंने तमाशा संचु और यह जवानी है दिवानी जैसी कई बहतरीन फिल्मों में काम भी किया है और उनके आने वाली फिल्म के नाम ब्रहमास्त्र है जिसमें वो अपनी गर्फर्ण यानिके आलिया भट के साथ नसर आ जाए थी और बात में दो बेटियों की ममी भी बनी बताने के पती यानिके रवाचिश खना ने कटी पतन अमर प्रीम आनंद और अवतार जैसी कई सुपर हिट और बहतरीन फिल्मों में काम किया है लेकिन साल 2012 में उनका नधन हो चुका है वही बात करें इनके बच्चों के जिस देश में गंगा रहता है जहनकार बीट्स और प्यार कभी कभी जैसी कई फिल्मों में काम किया है अगर बात की चाहे इन दोनों की पर्सनल लाइफ के बारे में तो ट्विंकल ने अभिनित आक्षा कुमार के साथ साल 2001 में शादी की थी जिनसे इने एक बेटे आरा व एक बेटी नितारा हुए वह रिंकी ने बिस्नस्मैन समीर सारण के साथ साल 2003 में शादी रचाई जिनसे इने एक बेटी नाउमी का है ड्रीम गर्ल यानिके हेमा मालिनी ने साल 1989 में बॉलिवुट के ही मैन यानिके धर्मेंद्र के साथ उशादी करके अपना घर बसाया जिसके बाद इनके इर्दिगर दो बेटियों ने चैनल लिया जिनका नाम ईशा और अहाना है आपको बताते चले की ही मैन यानिके धर्मेंद्र अस्सी के दशक के मशूर और एक टालेंटर अभी नेता रही है जिन्होंने धर्मवीर और शोली जैसी कई बहतुरीन फिल्मों में काम किया और आज भी वो बतौर आक्टर फिल्मों में काम करते है अकसर नज़र आते है प इन्हें दो बेटिया भी है वही इनकी छोटी बेटी हाना देवल एक भरत नात्यम डांसर है और साथ ही उन्होंने ना तुम जानोना हम जैसी कई फिल्मों में काम किया है बता दी कि उन्होंने बिसनस्मेन वैभव वोरा से शादी की है जिनसे उन्हें तीन बच्चे भी है दामीनी, घायल और घातक जैसी का यादगार और सुपहिट फिल्में देने वारी आक्ट्रस है मिनाक्शी शेशात्री जो कि अब बॉलिवुट की दुनिया से कोई सुदूर है लेकिन बात की जा है इनके रियोर लाइफ पार्टनर और बच्चों के बारे में तो आपको ब बता रही है इनके बात करें बच्चों के बारे में तो इनके एक बेटी है जिसका नाम कैंडरा रखा हुआ है और एक बेटी है जिनका नाम जोश है इनके ये दोनों बच्चे आज काफी जादा बड़े हो चुके हैं लेकिन पुरानी ही तस्वीर इंटरनेट पर इनके पती ने व्यानिके हस्पट के बारे में तो आपको बता दे कि इनके पती का नाम नाम नहाता है जिनसे इनोंने साल 1986 में शादी रचाई थी बता दे कि श्रिकांत पहले से ही शादी शुदा थे और तीर बच्चों के पिता थे इसलिए शादी के कुछ सालों बात ही ये इनसे अलग रहने लगी लेकित तलाक नहीं लिया इसलिए इन दोनों के अपनी कोई संतान नहीं है लेकिन एक बेटे को इन्होंने गोद जरूर लिया है आपको ये भी बताती चले कि श्विकांत नहाता पेशे से एक फिल्म प्रोड्यूसर है जिन्होंने मचाल वफदार और हैसी जैसी कई फिल्मों का निर्मान किया है वहीं बात करें इनके गोद ले हुए बेटे के बारे में तो उनका नाम सिथ्धू है जो कि वईये रे वईये रे फिल्म के साथ कर्णर इंडस्ट्री में अपने करियर कुषिणवात कर चुके है और साथ इसाथ शादी कर से पाकिस्तानी टुके लिए पाकिस्तानी क्रिकेटर महसील खान के साथ शादी की थी और एक बेटी की ममी भी आक्टिंग सीख रही है और साथ ही बॉलिवूड में अपना डेव्यू करने की फुल आन तयारी में है तो दोस्तों आपको इन में से किस अभी नित्री के पती और बच्चों के बारे में जानकर सबसे ज़्यादा हैरानी और शौक्ट हुई है आप हमें उनका नाम कमेंट सेक और साथ है साथ वॉलिवूड के और भी ऐसे कलाकारों के पार्टलर्स और उनके सामिली के बारे में जानने के लिए आप हमारे चैनल को तुरंट सब्सक्राइब करें